गोवा जो आज कल की popular tourist destination में आता है वो 1510 में वहाँ पर पोच्चुगीज ने हिंदूस और मुस्लिम्स का ethnic cleansing किया था जो की गोवान population के उस वक्त के 8% minority group में आते थे Basically, पोच्चुगीज चाहते थे कि गोवा एक Christian land बन जाए इसलिए वो हिंदू temples को तोड़ने लग गए ताहती साथ ethnic cleansing करने लग गए इसलिए क्या हुआ कि Christian population बढ़ गई इसलिए आज सब जानते हैं कि गोवा एक Catholic area जाना जाता है ऐसी कुछ events के पर में जानने के लिए do subscribe my channel for more